बात करते हैं commodity market की। हमारे साथ अब रणनीति बताने के लिए आज Kunvarji Group से Ravi Deora जी मौजूद हैं। Ravi ji, thank you so much E T now Swadesh को समय देने के लिए। आ, सबसे पहले सोने चांदी से शुरुआत करेंगे। आ, सोने में हमने देखा कि ऑल टाइम हाई लेवल्स लगे हैं, लेकिन अब अगले दो दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। फेड की बैठक होगी, फैसला आ सकता है, तो क्या उसके बाद आप आगे और तेज़ी देख रहे हैं सोने की चाल में, या फिर यहाँ से थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है?
गुड मॉर्निंग। डेफिनेटली ये तेजी का माहौल बना है, पर्टिकुलर uh, जब से थोड़ा रिस्क ऑन सेंटिमेंट भी हुआ है। ट्वेंटी फाइव बेस पॉइंट से रेट कट अगर आया तो मेरे हिसाब से इतना ज्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं होगा। हालांकि अगर फिफ्टी बेस पॉइंट से आया तो I think ये तेजी और स्टीप होगी और जारी रहेगी। तो I think ये मीटिंग, फेड की मीटिंग काफी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा Bank of Japan, Bank of England, ये दोनों के भी मीटिंग थर्सडे को, थर्सडे एंड फ्राइडे को, I think ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। तो मेरे हिसाब से आ, ये हफ्ता पहले दो दिन चौपी, क्योंकि काफी एशियन पीयर्स भी ये दो दिन में क्लोज है, तो दो दिन थोड़ा कंसोलिडेशन होगा। बाद में जो फेड मीटिंग है इसके ऊपर पूरा मार्केट का आउटलुक होगा। हालांकि डॉलर इंडेक्स की जो वीकनेस है वो शायद लग रहा है कि गोल्ड एंड silver को आगे सपोर्ट करती रहेगी। आ, थोड़ा मोमेंटम में silver है तो silver में आप बाय करें। कंपेरेटिव वहाँ पे, क्योंकि दो दिन चौपी हो गए तो वहाँ पे एंट्री एग्जिट भी आपको ज्यादा करनी होगी। तो I think silver December future buy करें, अठासी हज़ार सात सौ के करीब बाय करना है, नब्बे हज़ार का टारगेट होगा अठासी हज़ार दो सौ अस्सी के स्टॉप लॉस के साथ। वहीं गोल्ड के अक्टूबर फ्यूचर पे आप बाय कर सकते हैं, तिहत्तर हजार चार सौ के करीब बाय करें, तिहत्तर हज़ार का स्टॉप लॉस रखें, एक लिमिटेड अपसाइड चौहत्तर हज़ार देखने को मिल सकती है।
ठीक है, तो गोल्ड में तो लिमिटेड अपसाइड ही है। तिहत्तर हज़ार के आसपास आप बाइंग करें और ऊपर की तरफ चौहत्तर हज़ार के लेवल्स के लिए आप यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेड ले सकते हैं। एक हल्की अपसाइड दिखाई दे रही है, लेकिन silver ज़्यादा बेहतर दिखाई दे रहा है उसके सामने। नब्बे हज़ार के टारगेट के लिए स्टॉप लॉस होगा अठासी हज़ार दो सौ अस्सी का। Ravi ji, crude की चाल कैसी लग रही है आपको? काफ़ी समय से एक रेंज में ही कारोबार कर रहा है और यहाँ पर भी दोनों साइड के फंडामेंटल्स प्ले आउट कर रहे हैं इस समय crude के लिए, तो क्या करना चाहिए? कच्चे तेल को कैसे ट्रेड करें?
जब से चाइना काफी बड़ा कंसर्न रहा है, जब तक चाइना से डेटा पॉजिटिव आना स्टार्ट नहीं होते तब तक लग रहा है कि ये ट्रेड मिक्स होगा। पहले डेटा चाइना का नेगेटिव आ रहे थे, अभी मिक्स आ रहा है, तो I think थोड़ा वहां भी मिक्स कारोबार है and I think supply enough है। बट यस, जो हरिकेन आया था गल्फ ऑफ मैक्सिको में, इससे थोड़ा सप्लाई डिस्टर्बेंस हुआ है, तो इससे आपसे लग रहा है कि थोड़ा आप वहाँ पे crude में बाइंग का ही रुख रखें। हालांकि if and buts and जो रेंज बाउंड मोमेंटम है इसमें आप ऑप्शन का इस्तेमाल करें, ऑप्शन बेटर होगा क्योंकि वहाँ पे आपका रिस्क रिवॉर्ड भी प्रोटेक्टेड होगा और अगर वोलेटिलिटी आई एडवर्स तो आपको वहाँ पे एग्जिट भी मिल जाएगी। I think fifty seven hundred की स्ट्राइक का जो कॉल ऑप्शन है अक्टूबर एक्सपायरी का, वहां पे टू थर्टी पे बाय करें, स्टॉप लॉस लगाए one hundred and seventy, upper side तीन सौ बीस तक के लेवल देखे जा सकते हैं। जिसको फ्यूचर में करना है वो बाय एंड डिप्स की स्ट्रेटेजी रखे, फाइव सिक्स नाइन जीरो पे crude बाय करें, फाइव सिक्स टू जीरो के स्टॉप लॉस के साथ फाइव फोर जीरो तक के लेवल आपको शॉर्ट टर्म में आते हुए दिख सकते हैं।
ठीक है, तो ये है सलाह crude पर आपके लिए। और बेस मेटल्स में Ravi ji कहाँ पर मौके देख रहे हैं आप?
मेटल्स uh, में लास्ट वीक की जो रिकवरी है uh, थोड़ी होप एंड ऑप्टिमिज्म में रिकवरी थी कि चाइना से आ, कुछ डेटा अच्छे निकल के आएंगे या रेट कट होगा। हालांकि तीन दिन चाइना क्लोज है, मार्केट वहां पे शट रहेंगे हॉलीडे के हिसाब से। एंड सेकंड है कि जो वीकेंड में डेटा निकल के आया है मेटल्स के लिए इतना पॉजिटिव नहीं है, क्योंकि दोनों data retail sales industrial production दोनों एक्सपेक्टेशन से नीचे आए, नीचे ही एक्सपेक्टेशन थे उससे भी बिलो आए, तो लग रहा है कि आप थोड़ा सेंटिमेंट वहां पे नेगेटिव होगा, तो वहां पे आपको सेलिंग का ही रुख रखना है, जिसमें चाइना के फंडामेंटल के साथ जिंक का अच्छा कोरिलेशन है। जिंक के सितंबर फ्यूचर में सेल करें टू सिक्सटी नाइन के करीब, टू सिक्सटी फोर के टारगेट के लिए टू सेवेंटी वन का स्टॉप लॉस रखें।
ओके, तो ये है सलाह जिंक पर। बेस मेटल्स में जिंक में आप ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन बिकवाली का दो सौ चौंसठ के टारगेट के लिए। और जैसा कि रवि भी आपको बता रहे थे कि चाइना से जब तक पॉजिटिव आंकड़े आना शुरू नहीं होते, कच्चे तेल में, मेटल्स में ऐसे ही रेंज बाउंड और दबाव यहाँ पर देखने को मिल सकता है। बीच बीच में एक हल्की बाइंग आएगी, लेकिन ओवरऑल सेंटिमेंट थोड़ा नेगेटिव ही बना रह सकता है आने वाले समय में crude और मेटल्स के लिए। Ravi ji, बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये पूरा एनालिसिस करने के लिए।